29 and I find myself wondering uh, what did happen to the last.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज जैसे कि आपको थंबनेल से पता चल गया है, मैं लेकर आ रही हूँ जन्माष्टमी के लिए बनाए गए भोग के लिए अपनी तैयारी करने वाली हूँ। घर का काम मैंने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है। मेरा ब्रेकफास्ट और लंच हस्बैंड और बेटे का बन के रेडी हो चुका है। वो दो ऑफिस और स्कूल जा चुके हैं। तो घर पे अब है मैं और मेरी बेटी। अपने और बेटी के लिए मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट में आज मैं बना रही हूँ अप्पे। बेटी सिर्फ गाजर के खाती है तो उसके लिए सिर्फ गाजर से अप्पे बनाऊंगी और अपने लिए गाजर और शिमला मिर्च दोनों से। ये ब्रेकफास्ट काफ़ी फिलिंग हो जाएगा, तो जब तक कि मेरी पूरी प्रिपरेशन होती है जन्माष्टमी के लिए मुझे भूख नहीं लगने वाली है। तो चलिए पहले बनाती हूँ अपना ब्रेकफास्ट, जिसमें मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल लेके राई और करी पत्ते का तड़का दे दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी गाजर। गाजर को पहले मैं सौते कर लूँगी और उसमें से थोड़ा सा बेटी के लिए निकाल लूँगी। उसके बाद ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी शिमला मिर्च और अपने बाकी जो बेसिक मसाले होते हैं, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और नमक। सारी चीज़ को मिक्स करने के बाद मैंने अब बेटी के लिए निकाल दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अपना शिमला मिर्च और इसको मैं कोई एक से दो मिनट के लिए ही सौटे कर लूँगी। उसके बाद इसको ऐड कर देंगे हम अपनी सूजी में। अभी तो इसको सिर्फ एक से दो मिनट ही चलाना है। अब ये हो गया है बिल्कुल रेडी। इसको ऐड करने के बाद फिर अपना ब्रेकफास्ट करने के बाद जो है मैं बेटी को बाकी का घर के डस्टिंग वगैरह का काम करके उसके बाद फिर आऊँगी अपने भोग की तैयारी के लिए। तो यहाँ पे ये हमारा जो मसाला बनके रेडी है। अब इसको मैं कर देती हूँ इसमें मिक्स और जल्दी से बना लेती हूँ अपना ब्रेकफास्ट और चाय। और उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ ब्रेकफास्ट और चाय करने के बाद। देखिए इस तरह का मैंने ये घोल बनाया है, ये बैटर ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और जल्दी भी बनकर रेडी हो जाती है। इनको बनाने के लिए ना मैं घर का घी का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। मेरे पास जो घर में हम मक्खन निकालते हैं वो मैं बहुत कम मार्केट का में मिलने वाला अमूल बटर या कोई भी ऐसी चीज़ बहुत कम यूज़ करती हूँ जो कि हम घर पे ऑलरेडी बहुत इजीली बना सकते हैं। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ अपना बैटर और इसको एक से दो मिनट के लिए ढककर पकाना है।
बनकर रेडी हो गया है ब्रेकफास्ट। अब ब्रेकफास्ट करने के बाद जो है मैंने बेटी को सुला दिया है, घर की डस्टिंग भी कंप्लीट हो गई है। तो अब मेरे पास जो है शांति से टाइम होगा कि मैं अपने भोग की तैयारी कर सकूँ। इसके लिए मैंने अपने घर में जितने भी मेरे पास मेवे थे वो सब ले लिया है, जिसमें कि मेरे पास था बादाम, काजू और मखाने, और घर का ही घी में मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गैस पर रखा है और इसमें मैं डालने वाली हूँ करीब आधा कटोरी मैंने यहाँ पे घी ले लिया है, क्योंकि मैं प्रसाद के लिए जो है दो रेसिपी बनाऊँगी और उन दोनों के लिए जो मुझे मेवा चाहिए होगा उसको मैं एक साथ ही रोस्ट कर रही हूँ। तो मैंने इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में घी ले लिया है। इसमें डाल दिए हमने काजू। काजू को हम एक मिनट के लिए सौटे कर लेंगे और उसके बाद मैंने एक कटोरी भर के यहाँ पे जो है अपना बादाम ले लिया है और दोनों को रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। मैं यहाँ पे सबसे पहले जो मेरी रेसिपी है जो मैं बना रही हूँ वो है मेवा फाग, जिसमें सिर्फ ड्राई फ्रूट से और चाशनी से ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। बहुत जल्दी बन जाती है, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है और पूरी तरह से मेवे से बनी है तो ये अपने आप में हेल्दी है ही। अब सारे ड्राई फ्रूट्स को निकालने के बाद हम इनको जो है क्रश कर लेंगे। अब ये जो मेवा फाक है ना, इसके लिए जो है ड्राई फ्रूट्स को हमें ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसको अगर आप किसी ओखली में और या फिर किसी और बर्तन की सहायता से अगर इसको क्रश कर देंगे, इसको सिर्फ मोटा मोटा इसके क्रंच इसमें जो है चंक्स जो हैं इसमें बाकी रहें तो ही ये मेवा फाक जो है ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मैं इनको भी जो है अच्छे से रोस्ट कर लूँगी मखाने को। मखाने को एंड में ही रोस्ट करना है ताकि जितना भी, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये ज़्यादा घी एब्जॉर्ब करते हैं। उससे क्या होगा कि अगर आपने इनको स्टार्टिंग में डाल दिया ना और कढ़ाई में जितना भी घी है ये सारा घी इसी में सोख हो जाएगा, इसी में एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इसलिए अब ये भी इनको हम ज़रा चेक कर लेंगे, एक पीस को उठाकर थोड़ा ठंडा सा करके, अगर वो हाथ से क्रश हो जाएगा इट मीन्स हमारे ये रेडी है। और इनको तो हमें ग्राइंड बिल्कुल भी नहीं करना है, इनको हम जस्ट हाथ से ही या ओखली में किसी में क्रश करेंगे ताकि इनके पीसेस, इनके चंक्स बाकी रहें, वो मुंह में खाने में आएंगे तो वो ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और इस जो मेवा फाक का टेस्ट है ना, वो ज़्यादा इसके क्रंच, इसके टुकड़े टुकड़े जो छोटे छोटे मुंह में आते हैं उससे ही ज़्यादा है। तो इसलिए मैं तो इस रेसिपी को इसी तरह से बनाती हूँ, मैं इसको मिक्सी में बिल्कुल भी ग्राइंड नहीं करती।
मखाने को तो मैं इस तरह से मैंने तोड़ लिया है, क्रश कर लिया है और बादाम को इस तरह से क्रश करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो उनको मेरे पास छोटी सी ओखली है, उसमें डालकर जो है मैं क्रश कर लूँगी। अब मखाने तो ऑलमोस्ट क्रश हो गए हैं, तो इसके बाद अब मैं डाल रही हूँ अपने इन मेवे को क्रश कर लूँगी। देखिए इस तरह से ना मैंने इनको ओखली में डाल लिया। ये छोटी सी है मेरे पास, जिसको हम रोज़ अपना यूज़ करती हूँ मैं अपने किचन में अदरक के लिए। और इस तरह से ही मैंने इसको इसमें कूट लिया है और सारी चीज़ों को जो है अच्छे से कूटने के बाद हम सारे dry fruits को एक साथ मिक्स कर देंगे। अब मेरे पास कुछ मगज भी बचा हुआ है, मगज भी रखा है, तो मैंने उसको भी यहाँ पे ऐड कर लिया है। मगज का टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आता है इस ड्राई फ्रूट की मिठाई में, क्योंकि ये पूरी की पूरी कम्प्लीटली ड्राई फ्रूट से बनी है। तो आप जितने चाहे जितने वैरायटी के dry fruits इसमें ऐड करना चाहे आप ऐड कर दें। तो अब यहाँ पे हम बनाएंगे अपनी चाशनी। चाशनी हमें थोड़ी ध्यान से बनानी होगी। यहाँ मैंने डेढ़ कटोरी चीनी ली है और उसी के साथ मैंने आधा कटोरी पानी लिया है। तो यही रेशियो हमें इसके सेट करना है कि हमारा डेढ़ कटोरी चीनी के साथ जो है आधी कटोरी पानी जाएगा। अब इसको जो है मैं मीडियम फ्लेम पर ही रख के जो है इसको लगातार चलाती रहूँगी। हमें जो है इसमें एक तार की चाशनी तैयार करनी है और इसमें ज़्यादा टाइम तो लगेगा नहीं। ये घुल जैसे ही ये घुल जाएगी उसके बाद इसको लगातार चलाते हुए बस बीच में हम थोड़ा चेक कर लेंगे। अगर आप मेरी तरह ऐसे इसमें हाथ लगा के चेक कर सके तो वो कर ले सावधानी से, अदरवाइज़ इसकी एक ड्रॉप पानी में डालकर देखें, अगर वो मिक्स हो जाती है तो मीन्स चाशनी रेडी नहीं है, और वो इकट्ठी हो जाए तो चाशनी हमारी रेडी है। अब जब तक चाशनी एक मिनट और ले रही है तब तक मैंने अपनी प्लेट जो है सेट कर ली है, क्योंकि इस टाइम पर ना ये रेसिपी में को बहुत सावधानी से हमें करना होता है। हमें क्या करना है, जस्ट मेवों को एकदम से चाशनी में मिक्स कर देना है और ये प्रोसेस हम उसको मिक्स करें और जब तक हम उसे प्लेट पर लगाएं ये प्रोसेस अपने आप में थर्टी सेकेंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी जो है ऐंठ जाएगा, टाइट हो जाएगा। तो उससे पहले ही हमें उसको जो है फैला देना है। अब ये देखिए इसमें तो ये दिखाई नहीं दिया कैमरे में, मेरा हाथ थोड़ा ऊपर हो गया था तो इसको मैं शूट नहीं कर पाई और मैंने जल्दी से ये काम कर लिया। मैंने रिस्क नहीं लिया इसको शूट करने के चक्कर में कि कहीं मेरी मिठाई ख़राब ना हो जाए। तो अब ये मैंने डालते ही और पाँच मिनट ही हुए हैं, इसको पाँच मिनट भी अभी पूरा नहीं हुआ है, तो मैं इसको पीसेस में थोड़ा कट कर रही हूँ, क्योंकि उसके बाद ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसको पीस में कट करना। तो पहले से ही अगर आप कट मार दे तो ज़्यादा बेटर रहेगा और उसके बाद आप चाहे इसे कितनी देर के लिए भी छोड़ दे। अब जो है हमारी मिठाई जो है अच्छे से सेट हो चुकी है। तो यहाँ पे बढ़िया से हमारा तैयार हो गया है मावा पाग।
देखिए, ये बहुत टेस्टी लगती है और बहुत हेल्दी भी है। तो एक रेसिपी हो गई है मेरी तैयार। अब मैं चलती हूँ दूसरी रेसिपी बनाने। सेम कढ़ाई ही यूज़ करूँगी टाइम और एनर्जी दोनों सेव करने के लिए। इसमें मैंने ये एक बोल जो है गेहूं का आटा लिया है। अब मैं बना रही हूँ गेहूं के आटे और dry fruits के लड्डू। तो इसको जो है लगातार चलाते हुए हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है। हमें पता कैसे चलेगा, एक तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, देखो इस तरह का इसका डार्क कलर हो जाएगा, थोड़ा सा ब्राउनिश भूरा भूरा कलर का ये हो जाएगा और इसी के साथ में जो है ना इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। तो अब उसको मैंने जो है इस छन्नी में छान लिया और उसी के साथ ही जितनी क्वांटिटी में हमने लिया है यहाँ पे आटा, उतनी क्वांटिटी में यहाँ पे हमने शक्कर यानी कि बूरा डाल दी है और उतनी ही सेम क्वांटिटी में जो है हम इसमें घी का इस्तेमाल करेंगे। और आपके पास जो भी dry fruits हों उनको आप मिक्स कर दें। देखिए यहाँ पे ना मैंने मखानों को तो मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था और जो हमारे काजू बादाम थे उनको मैंने कट कर लिया था। यहाँ पे मैंने इसी कटोरी के मेजरमेंट से जो है डेढ़ कटोरी देसी घी का इस्तेमाल करा है। मेल्टेड घी का ही इस्तेमाल करें, घी थोड़ा गुनगुना गर्म हो तो और बेटर है, पर मेरा ये जो आटा था ये काफ़ी गर्म था तो मैंने उसमें जो रूम टेम्परेचर पे घी रखा हुआ था उसी का इस्तेमाल करा है। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और अब जो है इसके लड्डू बना लेंगे। अच्छा, इसमें घी कम है या ज़्यादा है ये कैसे पता चलेगा कि अगर लड्डू आपने उठाए और इस तरह से इजीली बन गए, उन्होंने शेप ले ली लड्डू की, तो यानी कि इसमें घी परफेक्ट है, घी कम नहीं है। और अगर ये बीच में लड्डू बनाते हुए ब्रेक हो रहे हैं तो यानी कि इसमें थोड़ा सा घी कम है, उसको हमें और डालने की ज़रूरत है। तो लीजिए बनकर रेडी है हमारा जन्माष्टमी का भोग। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you.